हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको WomenSafety के बारे में बताऊंगा। जब एक औरत बाहर सफ़र कर रही हो, किसी लिफ्ट में हो, रात में कहीं सफ़र कर रहे हो, तो वह कैसे अपना बचाव कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज़ टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक औरत या एक वुमेन को तब क्या करना चाहिए जब वह देर रात में किसी ऊंची इमारत की लिफ्ट में किसी अजनबी के साथ स्वयं को अकेला पाए? तो दोस्तों, इसमें मेरी राय है, एक टिप है, जब आप लिफ्ट में प्रवेश करें और आपको तेरहवीं मंजिल पर जाना हो तो आपको अपनी मंजिल तक के सभी बटनों को दबा दें। कोई भी व्यक्ति उस परिस्थिति में हमला नहीं कर सकता जब लिफ्ट प्रत्येक मंजिल पर रुकती हो, क्योंकि वह सोचेगा कि जब भी वह कुछ करने की हरकत में होगा तो तभी लिफ्ट खुल जाएगी। उसे पता होगा कि अब लिफ्ट खुल जाएगी तो वह कुछ भी ऐसी हरकत नहीं करेगा। दोस्तों, दूसरी सिचुएशन होती है जब आप घर पर अकेली हों और कोई अजनबी आप पर हमला करे तो क्या करें। दोस्तों, इसका आंसर है, इसकी जो टिप है या सेफ्टी जो बरतनी है वो कैसे बरतें, तुरंत रसोई घर की ओर दौड़ जाएं। दोस्तों, आप स्वयं ही जानती हैं कि रसोई में पिसी हुई मिर्च या हल्दी कहाँ पर उपलब्ध है और कहाँ पर चाकू व प्लेट या कोई भी ऐसे हथियार रखे हैं या ऐसी चीज़ें रखी हैं जिससे आप हमलावर पर हमला कर सकते हैं। यह सभी आपकी सुरक्षा के औजार का कार्य कर सकते हैं। और भी नहीं तो प्लेट व बर्तनों को ज़ोर ज़ोर से फेंकें, भले ही टूटें, और चिल्लाना शुरू कर दें। याद रखें कि शोरगुल ऐसे व्यक्तियों का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। वह अपने आप को पकड़ा जाना कभी भी पसंद नहीं करेगा, इसलिए वह या तो घबरा जाएगा या या फिर भाग जाएगा। दोस्तों, तीसरी सिचुएशन है रात में ऑटो या टैक्सी से सफ़र करते समय क्या करना चाहिए। दोस्तों, ऑटो या टैक्सी में बैठते समय उसका नंबर नोट करके आप अपने पारिवारिक सदस्यों या मित्रों को मोबाइल पर उस भाषा में विवरण से तुरंत सूचित करें जिसको कि ड्राइवर भी जानता हो। मोबाइल पर यदि कोई बात नहीं हो पा रही या उत्तर नहीं मिल रहा तो भी ऐसा ही शो करें कि आपकी बात हो रही है, वह गाड़ी का विवरण आपके परिवार व मित्र को मिल चुका है। इससे ड्राइवर को आभास होगा कि उसकी गाड़ी का विवरण कोई व्यक्ति जानता है और यदि कोई दुस्साहस किया गया तो वह पकड़ा जाएगा। इस परिस्थिति में वह आपको सुरक्षित स्थिति में आपके घर तक पहुंचा देगा। जिस व्यक्ति से खतरा होने की आशंका थी, अब वह आपकी सुरक्षा का ध्यान रखेगा।
दोस्तों, चौथी सिचुएशन है, यदि ड्राइवर गाड़ी को उस गली रास्ते पर मोड़ दे जहां जाना ना हो और आपको महसूस हो कि आगे खतरा हो सकता है तो क्या करें। दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में आप अपने पर्स के हैंडल या अपने दुपट्टा, चुनरी का प्रयोग उसकी गर्दन पर लपेटकर अपनी तरफ पीछे खींचती हैं तो सेकंडों में वह व्यक्ति असहाय व निर्बल हो जाएगा। यदि आपके पास पर्स या दुपट्टा ना भी हो तो आप घबराएं ना, आप उसकी कमीज़ के कॉलर को पीछे से पकड़कर खींचेंगी तो शर्ट का जो बटन लगाया हुआ है वह भी वही काम करेगा जो आपके बैग या दुपट्टा करता। आपको अपने बचाव का मौका मिल जाएगा। दोस्तों, अब मैं आपको पांचवी सिचुएशन के बारे में बताता हूँ। यदि रात में कोई आपका पीछा करता हो तो क्या करें। दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में आप किसी भी नज़दीकी खुली दुकान या घर में घुसकर उन्हें अपनी परेशानी बताएं। यदि रात होने के कारण बंद हो तो नज़दीक में एटीएम हो तो एटीएम बॉक्स में घुस जाएं, क्योंकि वहां पर सीसीटीवी कैमरा लगा होता है। पहचान उजागर होने के भय से किसी की भी आप पर वार करने की हिम्मत नहीं होगी। दोस्तों, आखिरकार मानसिक रूप से जागरूक होना ही आपका, आपके पास रहने वाला सबसे बड़ा हथियार सिद्ध होगा। कृपया समस्त नारी शक्ति जिसका आपको ख्याल है उन्हें ना केवल बताएं बल्कि उन्हें जागरूक भी कीजिए। अपनी नारी शक्ति की सुरक्षा के लिए ऐसा करना न केवल हम सभी का नैतिक उत्तरदायित्व है बल्कि कर्तव्य भी है। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव हर जगह इसे शेयर करें ताकि उनके घरों में भी जो वुमेन है, जो भी लेडीज़ है, उनकी सेफ्टी हो सके, वो भी अपनी सेफ्टी का ध्यान रख सके दोस्तों। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप भी हमें कोई भी सिचुएशन या कोई राय है WomenSafety के बारे में तो आप नीचे लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।